हेलो एप्रिवन आज हम लोग केमेस्ट्री में एक बहुत ही इंपोर्टेंट चेप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं या इसको हिंदी हों बोलते हैं बहु लग ठीक है अगर आप प्रिवियर के कोई भी कुश्चिन पेपर उठा के देखे हैं चाहे बीस्ची लेबल के हो चा केमेस्ट्री वाले ही पढ़ते हैं इसको जो भी क्यूशी कमप्टेट्व एक्जाम की प्रिपेर कर रहा है वहाँ पर से वहाँ पर जो साइंस आती है जर्नल साइंस वहाँ पर इस पॉलिमर से आपको एक या दो कुछिन हमेशा देखने को मिलते है तो यह चेप्टर जो है तो आपको इसलिस संज्बमें भी आजाएगा और कुछ चीज ऐसी है जो आपको यादु करने पड़ेगी तो स्टार्ट करते है पॉलिकर जैसा कि पॉलिमर से नाम से प्ता चलए है कि जो पॉलिमर है जो फॉली का मदलब होता मैनी पॉली का मदलब क्या होता मैनी ठीक है मतलब और मर का मतलब बता पार्ट पार्ट या इसको बोलते है यूनिट ठीक है तो ये जो पॉलिमर्स होते है ना ये पॉलिमर्स क्या होते है ऐसे बड़े से मॉलिक्यूल्स होते हैं जो छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स से मिलकर रिपीटिंग इस्ट्रक्चरल यूनिट उप्टेंड फ्रॉम सिंपल मॉलीकूल्स दी आर कॉल्ड और अल्सों कॉल्ड मैक्रो मॉलीकूल मतलब बहुत ज्यादा बड़ा ठीक है जैसे हम लोग एक एजांपल लें जैसे मकान बनता ना मकान तो मकान भी हम लोग क्या कर सकते ह हैं और चोटी चोटी उनिट होती है मोनोमर क्या बहुत है क्यों बडा सब बनता है उसको हम लोग इस थरीके भी समझ सकते हैं जैसे उल्हेंपल यह आपने नाम इएथिन आपने तो बनता है पॉलिधीन भी बोल सकते हैं पॉलिधीन यह भी होता है एक पॉलिमर है वो किसी चीज़ से बनता है जैसे मैं के में खारा हूँ कि उम्हार हो लाग हो एथीन मॉलकूल जोड़ देंगे तो इससे क्या बन जागा पॉली एथीन मतलब बहुत पॉली मतलब कई एथीन बन जाएंगे तो यह जो छोटे-छोटे यूनिट होती हैं जिससे कोई भी बड़ा चीज़ बनता उसको बोलते हम लोग मोनोमर यानि एक लख हिंदी में बोलते हैं ठीक है जो बड़ा बनता है उसको बोलते हम लोग पॉ बनता है जिससे बड़ा सा मॉलीक्यूल बनता हूं कि अब देखो रिपीटिंग यूनिट क्या होती है इसको लिखने का तरीका भी आपको आना चीए जैसे देखो अब मैं यहां पर लिख सपोस करो मैं यहां पर लिख दू है सोच यह डबल बॉन चीए स्टू ठीक है तो जब सोच यह डोड़ेंगे तो क्या बनते हो इस टाइब के बन जाता ना है सीएस टू शीएस टू बड़ा सा मॉलीक्यूल जैसा बन जागा चैन बहुत सारे लंबी चैन बन जागी इसमें तो हम लोग क्या करते हैं जो मैंने यहां पर तो पुरा का पुरा लिखा है और भ थोड़ा नोटिस करो इसमें कि क्या यूनिट रिपीट हो रही है बार बार देखो चैन बड़ती रहेगे तो इसको बहुत क्योंकि बहुत ही बड़ा सा बनता है पॉलिमर तो इसमें पुरा पेज खर्च हो जाएगा हमारा और पेज के बाहर भी यह होते रहेगा चैन बढ़ती रहेगी तो इसको हम लोग फोर्फर में निके स्वाद चैसले में किज बड stubborn में लिए हम एक स्वड के इंदर रिपीट हो रहा हुआ उसको लिख सकते हैं तो मैंने तो मिके अन इधर को लिख और यह खत्уг है यहां चैनल को स्टलनिय को यहां पर रहें हैं कि हमने लिखेनchas नमख ऑन यह आप लिए ठीक है तो इस एको हम लोग स्वाुमर में आ या सकते है अब मोनोमर तो आपको समंझ है कि मोनोमर क्या कि वह स्चोपल गूश्य छोटे ऑप पॉली 토त से चोटे मोलेकूल जो पॉलिमर बनाते हैं वह क्सटा है पॉलिमर क्या होते हैं, मोनोमर क्या होते हैं, उनको लिखने का तरीका क्या होता है, ठीक है, पॉलिमराइसिन क्या होता है, ठीक है न, अब हम इसमें दो पॉलिमर बहुत इंपोर्टेंट होते हैं, एक को बोलते हम लोग होमो पॉलिमर, एक को बोलते हम लोग को पॉलिमर, ए तो यह देखो, सबसे पहले इसमें गा होता है हम्म रेल्टा होता है हो walk आधा होकी हो जो यह नहीं होता है अगर one ओमर एक ही जैसे हो तो जो पॉलिमर वन्मचास को बोलते हैं हो ही जैसे होंगे सब्सक्राइब गना है तो अगर मोणोमर जैसे होतो जो पॉलीमर बनता है लोग हमयोधिया एथिलीन ले लिया तो इसी आप के बहुट सारे मौलिकियोज जुड़के क्या बनाते है पॉलीधियर ना ठीक है तो लिखे ना polymer formed from one type of monomer तो सिर्फ एक ही type के monomer होंगे तो जो polymer बनता उसको बोलते हम लोग homo polymer ठीक है इसके और भी example जैसे polypropylene है PVC है polyvinyl chloride है ठीक है इसके short नाम है PVC यह बोलते है polyacrylonatural PAN Liadr को इसको और tablon यह बहुत ही important चीज है तो homo polymer के आपको example भी पता होने कि homo polymer क्या होते है ऐसे co polymer co polymer को हम लोग héter ją भी बोल सकते है ठीक है अब इसमें क्या हुआ homo polymer में क्या हुआ कि जो monomer है सिर्फ एक ही जैसे है ٹीक है एक ही जैसे monomer जड़ते हैं तो क्या बनाते है homo polymer होते है अगर अलग अलग टैप के चाहिए दो हो पर दोनों के दोनों क्या होने चाहिए ठीक है तो अगर उस अगर दोनों के दोनों मोनोमर यूनिट या दो के दो से ज्यादा के ज्यादा जो मोनोमर यूनिट जुड़के पॉलिमर बना दिया हो अगर डिफरेंट होंगी तो जो को पॉलिमर कहने का मनला कि a polymer formed from two or more different types of monomer are called co polymer ठीक है जैसे यहां पर simple समझ सकते हूं homo polymer को देखो आपको पता है कि मकान किसे बनता है इटों से तो इट बिल्कुल एक ही जैसी होती है न तो उसको हो मकान है उसको क्या बोलेगे हम लोग homo polymer बोल सकते हैं ठीक है सब्सक्राइब करके ने मकान बना दिया वहाँ पर कुछ इटें लगाए और कुछ पथर लगाए ठीक है बंगा तो फिर भी बनी जा पर जो मकान बना वह पॉलिमर बन गया ठीक है पर क्योंकि उसमें पत्थर इस दो अलग अलग चीज थे तो उसको क्या बना को पॉलिमर बोरेंगे केंव कि वहाँ पर जो मोनोमर थे जो च्छोटी च्छोटी एउनिटेज जो हमने जिनको mix करके polymer बना है वो अलग-अलग type की थी तो उसको बोलते हैं लोग co polymer ठीक है इसके example देख सकते है जैसी यहाँ पर देखो जैसी यह है हमारे पास nylon 66 है ठीक है यह co polymer होता कर रहा है क्योंकि यह hexamethylene diamine और adipic acid से मिलकर बनता है देखो तो यह क्या है यह जो डाइलों 66 है वो polymer है किस किस का polymer है hexamethylene diamine और adipic acid का polymer है ठीक है क्योंकि दोनों के दोनों जो monomer है वो अलग-अलग type के है इसलिए इसको क्या बोलेंगे जो इनसे बनेगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग co polymer बोलेंगे ठीक है जैसे यहाँ पर देखो जैसे यहाँ पर लिख दिया हमने यहाँ पर लिख लिखा hexamethylene diamine तो यहाँ पर समझ सकते हो यह क्या है carbon 6 तो hexamethylene बोल दिया cs2 methylene होता है ठीक है यहाँ भी ns2 यहाँ भी ns2 क्या बोलेंगे diamine और यह क्या है adipication का formula होता है अब यहाँपर से क्या होगा देखो यहाँ एस निकलेगा यहाँ से OS निकलेगा ठीक है अगर यहाँस से एस निकलेगा तो यहाँपर क्या बचे का only nh बचेगा और यहाँसे ओ यहाँपर क्या बचेगा CO बचेगा तो आप देख стала फिर क्या CS2 फिर यहां क्या होगा COOH आपको पता है क्योंकि यह hexamethylene and diamond एकी molecule थोड़ेगा बहुत सारे molecule होगे तो इसके बगल में भी क्या जुला होगा hexamethylene and diamond का NS2 जुला होगा NS2 फिर CS2 का whole 6 फिर NS2 ठीक है तो फिर वहां से जो NS2 होगा लहां से एस निकलेगा यहा तो फिर यहां पर क्या बज़एगा थिक है और से में यहां पर नस्टू के बघल में क्या होगा बड़ी सी चैन बन जाती हूँ तो उसको हम सोट में लिख दिया है तो क्या लिखा यहां पर लिखो nx ठीक है क्योंकि यह यहां रिपीट इशक तो निकल जाताती है से ओपाइगे lotta बना है रीपीटिंग को यहँआ है नायलॉन खीट बन से बंद लाएं ठीक है इसके बहुत सारी एक्जामपल और भी होते हैं ऐसे ब्यूनायस है पॉली एस्टर है बेकलाइट है ठीक है मेले माइन फॉर्मल डी है तो आप इनको भी अच्छी से पढ़ ले ना कि एक्जामपल को पॉलीमर की एक्जामपल कौन से होते हैं और वाले और दूसरे वा